नमस्कार किसान भाई यो आज आपको बताने वाला हूँ के आप सेप्टेंबर के महीने में कौन-कौन से सब्जिया लगा कर एक अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो मैंने इन सेप्टेंबर में लगने वाली 10 से 15 सब्जियों को टोटल 8 भागों में बाटा है यानि मल्टी ग्रॉपिंग के जरिए आपकी इस तरीके से एक अच्छी इंकम इस सेप्टेंबर के महीने में करेंगे मैं आपको इस बारे में आज बताने वाला हूँ पहले है ग्रूप A ग्रूप A में है मेथी पालक और दनिया जी हाँ दनिया पालक और मेथी तीनों ही एक नगदी फसल है जो की बहुत ही कम समय में आपको हर्वेस्टिंग देती है और आप इससे कच्छी इंकम बना सकते हैं दोस्तो एक बात का ध्यान रखे कि मौसम देख कर बुआई करें जिससे अगर आपके बीच डालने के बाद अगर पाने गिरता है तो बीच के जर्मिनेशन में बहुत ही समस्या होगी और बीच कम होगेगा जिससे आपकी जगे खाली रह जाएगी और जगह खाली नहीं रहेगी तो पालक आपको 20-25 रुपे किलो और दनि जिससे आपको दो फसले एक साथ करने को मिलेगी और दोनों फसलों के दाम भी आपको अलग-अलग तुरूप से मार्केट में देखने को मिलेंगे क्यूंकि मटर और खीरा दोनों ही तीन मेने की फसल है तो एक साथ लगने की साथ-साथ या एक साथ निकलेगी और आपका ख सब्रस्राइब आपको नीनदाइ गुड़ाय का घ्र एक गटएगा और आप अप तरीके से एक बर NHETी के कटाई लेश finding दोस्तो हमने ग्रूब डी में सिम्ला मिर्च और गेंदे को रुखा है गेंदे और सिम्ला मिर्च को चुणने का कारण है कि जो सिम्ला मिर्च में रिजन आता है जड़ों के बंदने का वुसी को जो गेंदा फूल होता है वो अपने जाल में फसा कर निमा टोट्स को मार देता और निमाटोट्स गेंदे फूल का बोजन भी है और गेंदे के फूल जो पीले कलर के होते हैं तो पीले कलर के गेंदे के फूल मच्छरो यानि जो उपरी कीट्स होती हैं उनको भी अपनी तरफ अट्रेक्ट करते हैं जिससे आप एक अलग तरीके से अपनी फसल को बचा भी स ठंड के मुसम में दोनों ही फसले अच्छी चलती है और रोग और कीट इन में कम आते हैं अगर आपकी नरसरी तयार है तो आप अभी भी ट्रांस्प्लांटिंग सेप्टेमर में कर सकते हैं और अगर अभी आपकी नरसरी तयार नहीं है तो आप सेप्टेमर में नरसरी लगा खे cloth ?प शूर बड़ी सकते हैं अगर आपके एरिये में लेटस नहीं बिख्ता है तो आप लेटस को छोड़कर दूसरी फ़सर लगा सकते हैं और अगर लगा चाहिए तो इस तरिके से लगा सकते हैं दोस्तों ग्रूप F में हमने रखा है ब्रोकली और चुकून्दर को ब्रोकली का बाजार अगर आपके आस्पास अच्छा है तो आप ब्रोकली भी बड़े पिमाने पर कर सकते हैं, क्योंकि एक ही क्यारी में आपको चुकून्दर लगाना है और ब्रोकली भी spoiler क्यारी कि ब्रोकली अब इन दोनों को लगाएंगी भी साथ में और निकालेंगी भी साथ में दोस्तो ब्रोकली में हाई प्रोटीन पाए जाता जिसके उज़े से शेहर के लोग काफी खाना पसंद भी करते हैं इस दोस्तो घुरोप जी में हमने रखा है प्याज और लेसुन को प्याज और लसुन एक ऐसी फसल है जो केस्क्रप में रूम में विजाती है और लंबे भाव कर रोक कर भी जाती है क्योंकि अगर अब प्याज को मातरब नरसरी के बाद थोड़े दिनों में ही उनकी कंद हल् मिलता है और लहसुर में भी जब थड़ी थड़ी कंग बिलती है और बैशते हो तब भी उसका मार्केट आपको अच्छा मिलता है जिससे कि आप एक अच्छी आमदनी कमा सकते हो गिले वजन में और वजन ज्यादा उतरता है अगर भाव कम भी मिले तो भी आपका सब्जी के बराबर का भाव आपको मिल जाता है किसान वीरोगर वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक जरूर करें चनल को सब्सक्राइब करें